अगर धर्दी पे कही जन्नत है तो वो यहां कश्मीर में है जी हाँ नाजरन असलाम अलेकों आज देखरें दे बोल वाइज स्रिनेगर में कश्मीर में एशिया का सबसे लार्जस्ट गुले लाला का बाग है जिसको टूलिप गार्डन कहते है एशिया का सबसे लार्जस्ट गार्डन माना जाता है आपको बताते चले हम अब भी मुझूद है एशिया के लारजेस्ट ट्यूलिप गार्डन में गुले लाला बाग में जहां पे 17 लाख के करीब ट्यूलिप लगाए गए इस साल और कम से कम 75 वाराइटी इसमें लगाए गए है यहां पे फूल पूरी तरह से खिले नहीं हुए है यहां पे वर्कर जो है वो लगे हो है इस बाग को खूबसरत बनाने में आप देख पार है यहां पे पिछले साल 3,75,000 के करीब ट्यूरिस सेलानी आये थे और इस साल उमान लगाया गया है कि चार लाख से जादा सेलानी इस कि आए आए बंग करें उल्हें है है कि एक ऊचार शौरी कमाने शुले सेथिए और इस ग्रोड़ाय की खिल द्यूरिस का बंग सिवाधर थे डिलवाई है और पर यहां पे आगा देखा जा है तूलिफ आपर टोल कि फैय मंदीं चलोंए तिकन एसे बूलानी इस देखिए फर्स्टा फाल आपका शुक्रिया यहाने के लिए टुलिप गार्डन जो है इसकी जो डेट है इसकी एनाउस की है आल्रेडी हमारे वर्दी कमिश्णर सेक्टरी साहब तेंटेटिवली इसका जो है 23rd मार्च 2024 को रखा गया है हमारी जो प्रेपरेशन से अल्मोस्ट आप देख रहे हैं अभी भी चल रही है और विदन वन और टू डेज देवल भी हो तो हमारी जो फुल प्रेपरेशन से अल्मोस्ट विया डन विद इस तो टुलिप्स की बात करें तुलिप्स में हमने अल्मोस्ट इस बार पांच नई वराइटी जड़ की है और इसके अल सबसे दरखास रहेगी जितने जैसे कि पिछले साल ओर्वल्मिंग रिस्पॉंस रहा हमारा टूरिस्ट टूरिस्ट फूटफाल का रिकॉर्ड ब्रेकिंग 3.72 लाग टूरिस्ट यहां पर आए इस बार भी हमारी एक्सपेक्टेशन है कि पिछले साल का जो रिकॉर्ड है य टुलिप जो है टुलिप एक नॉर्मल बल्बस क्रॉप नहीं है इसके जो फिजॉलोजी है वो अल्मोस्ट इन दे स्टोरेज भी इसकी चलती रहती है तो जो इसका विंटर पीरड होता है वो थोड़ा डॉर्मेंट होता है वो डूटिंग सीजन के लिए इस बार जो हमारी प्रस्पिटेशन है वो काम रही डेसमबर जैनवरी में तो उसके लिए सप्लिमेंटेड इरिगेशन थी हमारे पास वो हमने दी तो लकीली जो फेबरवरी में लास्ट वीक जो हमारी जो प्रस्पर ये स्नोफाल रही है और आप देख रहे हैं कि इस ओन ब्लूम नाओ